So hey everyone, welcome to the very first tutorial of Lumion series. So इस कंप्लीट सीरीज़ के अंदर हम lumion को फ्रॉम बेसिक कवर करने वाले हैं। सो आज के इस वीडियो में हम lumion के बेसिक इंटरफेस को जानेंगे एंड साथ ही में कितना मिनिमम रिक्वायरमेंट आपका होना चाहिए सिस्टम में lumion को रन करने के लिए, वो भी हम कवर करने वाले हैं। एंड लास्टली किस टाइप के रिजल्ट्स आप lumion के अंदर अचीव कर सकते हैं वो हम कवर करेंगे। So without wasting our time, let's get started. So video को स्टार्ट करने से पहले हम ये जान लेते हैं कि lumion है क्या। देखिए, lumion जो है ये एक रेंडरिंग सॉफ्टवेयर है जिसकी हेल्प से आप अपने मॉडल को एक फास्ट एंड रिलायबल फॉर्म में रेंडर कर सकते हैं। आप अपने सीन में real life experience and emotions को ऐड कर सकते हैं। मीन्स आप ऑब्जेक्ट मूवमेंट को शो करा सकते हैं। एनिमेशन के दौरान आप car movement, body movements, animals और बर्ड मूवमेंट एंड इसी के साथ साथ एनिमेशन को भी प्ले करा सकते हैं। इसके अलावा आप rain, snow, depth of field, fish eye, volumetric environment and इन्हीं की तरह 30+ इफेक्ट्स को ऐड कर सकते हैं। सो एनिमेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से lumion अपने आप में कंप्लीट सॉफ्टवेयर है। ये जो कंप्लीट सीरीज़ होने वाली है इसमें हम lumion 10 को यूज़ करने वाले हैं। आप lumion के किसी भी वर्जन को यूज़ कर सकते हैं।
तो इस वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले हम ये जान लेते हैं कि lumion को अपने सिस्टम में आप इंस्टॉल कैसे करेंगे। तो इसके दो तरीके हैं। पहला तरीका है कि आप डायरेक्टली lumion की वेबसाइट पे जाकर के इसका सॉफ्टवेयर बाय कर सकते हैं। इसके आपको दो वर्जन मिलेंगे। पहला वर्जन आपको मिलेगा यहाँ पे, एज you can see, ये बेसिक वर्जन है, और इसी में अगर आप प्रोफेशनल वर्जन लेना चाहते हैं तो इसके प्राइस हैं अराउंड $3000। That means around लगभग लगभग ये 3 लाख के आसपास आपको प्रोफेशनल वर्जन पड़ेगा। और अगर आप lumion लेते हैं तो अराउंड 1,60,000 के आसपास आपको lumion का वर्जन पड़ने वाला। तो अगर आप स्टूडेंट हैं या आर्किटेक्ट हैं तो डेफिनेटली आपके लिए प्राइस बहुत ज़्यादा होने वाले हैं। तो आप कहेंगे सर कोई ऐसा तरीका बताइए जिससे ये 1.5 लाख या 3 लाख हमें ना देने पड़े। तो इसका मैं आपको दूसरा शॉर्टकट बताने वाला हूँ और डेफिनेटली वो तरीका भी सिक्योर होगा। इसके लिए आपको करना इतना है, PTS CAD expert का मोबाइल एप्लीकेशन अपने सिस्टम में आप इंस्टॉल कर लीजिए या मोबाइल में इंस्टॉल कर लीजिए, दोनों में ही आप रन कर सकते हैं। अगर सिस्टम में देखना है तो learn.ptscadexpert.com पे जाना है, तो आप अपने पीसी में भी वीडियोस देख सकते हैं, लैपटॉप में देख सकते हैं। अगर मोबाइल में आप एक्सेस करना चाहते हैं तो प्ले स्टोर पे जाकर के PTS CAD expert आपको वहां पे सर्च करना है, फर्स्ट ऐप आपको इंस्टॉल करना है। तो आपको कुछ इस तरह से लॉगिन करने के बाद, जैसे ही आप ऐप में लॉगिन करेंगे आपको कुछ इस तरह से कोर्सेज नजर आएंगे। इन सभी कोर्सेज में एक कोर्स आपको इंस्टॉलेशन के लिए मिलने वाला है, सॉफ्टवेयर इंस्टॉलेशन गाइड। तो जैसे ही आप इस कोर्स के अंदर जाएंगे तो लगभग हमने 17 से ज्यादा सॉफ्टवेयर के इंस्टॉलेशन प्रोसेस को हमने यहाँ पे एक्सप्लेन किया है।
यहीं पे आपको lumion भी मिलने वाला है। तो जैसे ही आप यहाँ पे जाएंगे एंड then यहाँ पे आने के बाद सॉफ्टवेयर इंस्टॉलेशन गाइड में जाएंगे and that is the way how to download और इंस्टॉल lumion टोटली फ्री। आपको एक रुपये यहाँ पे किसी को देने की जरूरत नहीं है, सिंपली आपको बस प्रोसेस को फॉलो करना है कि किस तरह से आप कहाँ से डाउनलोड करेंगे, किस तरह से एक्सट्रैक्ट करना है, उसके पासवर्ड क्या है। तो पूरा प्रोसेस इस वीडियो में हमने बताया हुआ है। जानने के लिए एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लीजिए, पूरा वीडियो देखिए, उसके बाद इस सीरीज में आपको बहुत मजा आने वाला है। तो ये ट्रेनिंग काफी डिटेल होने वाली है, एक एक ऑप्शन इस पूरी ट्रेनिंग में हम एक्सप्लोर करने वाले हैं और सभी वीडियोज हम यूट्यूब पर भी लाने वाले हैं। तो I hope अगर आप इंस्टॉल करना चाहते हैं so that is the way you can follow and आगे कॉन्फ़िगरेशन के लिए आप इस वीडियो को कंटिन्यू देखिए।
lumion को रन करने के लिए जो मिनिमम कॉन्फ़िगरेशन होती है वो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। जैसे ही आप lumion के टैब पे जाएंगे, यहाँ पर आपको minimum configuration, recommended configuration and high end requirements, ये तीनों आपको मिल जाती हैं। तो जो मिनिमम रिक्वायरमेंट होगी lumion को रन करने के लिए that will be 16 GB RAM and 4 GB graphic card. इसी के साथ साथ स्क्रीन रेजोल्यूशन आप यहाँ से चेक कर सकते हैं, that is 1920 by 180 pixels. Graphic card कौन सा होना चाहिए, जैसे आप यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे आप इस लिंक को न्यू टैब में ओपन करा सकते हैं एंड यहाँ से आप इसे चेक कर सकते हैं। सो जो ग्राफिक कार्ड आप यूज़ कर रहे हैं आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। इसी के साथ साथ आपका हार्ड ड्राइव कैसा होना चाहिए, हार्ड ड्राइव में कितना स्पेस होना चाहिए, वो सभी डिटेल के अंदर आपको यहाँ मिल जाएगा। सो आप इस लिंक पे चेक कर सकते हैं। ये आपकी मिनिमम रिक्वायरमेंट्स होती है। जो रिकमेंडेड रिक्वायरमेंट है उसके अंदर जो आपकी रैम होगी वो एक्सटेंड हो जाएगी 16 GB से 32 GB के अंदर। इसी के अलावा जो ग्राफिक कार्ड रहेगा आपका वो 8 GB का हो जाएगा। CPU इसके अंदर आप यहाँ से चेक कर सकते हैं, आप सिंपली राइट क्लिक करेंगे, आप इस टैब को ओपन करा सकते हैं। CPU के लिए एंड ग्राफिक कार्ड के लिए आपको दो लिंक मिल जाता है, तो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। इसी के साथ अगर हम बात करें हाई एंड रिक्वायरमेंट्स के बारे में तो उसके अंदर आपकी जो रैम होगी वो 64 GB और मोर हो जाएगी एंड इसी के साथ जो ग्राफिक कार्ड मेमोरी है वो 11 GB हो जाएगा। अगर आप मिनिमम रिक्वायरमेंट्स के साथ जाते हैं तो आप इसके अंदर स्मॉल पार्क, रेजिडेंशियल बिल्डिंग, इन सभी को डिज़ाइन करा सकते हैं। अगर आप बात करें रिकमेंडेड रिक्वायरमेंट्स में तो उसके अंदर आप किसी भी सिटी को डिज़ाइन कर सकते हैं, आप स्ट्रीट मैप को ओपन करा सकते हैं, आप किसी भी लार्ज होम को डिटेल में इंटीरियर के अंदर डिज़ाइन करा सकते हैं, आप किसी रेजिडेंशियल या कमर्शियल बिल्डिंग को भी डिज़ाइन कर सकते हैं। अगर हम बात करें हाई एंड रिक्वायरमेंट्स के बारे में तो उसके अंदर आप कंप्लीट डिटेल्ड सिटी को बना सकते हैं, आप एयरपोर्ट को डिज़ाइन कर सकते हैं, आप स्टेडियम को डिज़ाइन कर सकते हैं, आप मल्टी फ्लोर बिल्डिंग को बना सकते हैं जिसमें कंप्लीट इंटीरियर रहेगा, कंप्लीट आप मॉडल को प्लेस कर पाएंगे, HD textures को आप यूज़ कर पाएंगे, आपकी जो ट्रीज़ होंगे उसमें आपको डिटेल्स मिल जाएंगी। सो इस तरीके से आप अपने अकॉर्डिंगली रिक्वायरमेंट्स को चूज़ करेंगे।
सो ये आपका lumion का welcome screen होता है जिसमें अलग अलग ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। डजेंट मैटर कि आप lumion की किस वर्जन को यूज़ कर रहे हैं, मैक्सिमम ऑप्शन आपके यहाँ पे सेम होते हैं। सबसे पहला जो ऑप्शन आपके पास यहाँ पर होता है वो होता है लैंग्वेज का। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे, जितनी भी सपोर्टेड लैंग्वेज होती है आपकी lumion के अंदर, वो सभी लैंग्वेज आपको यहाँ पे विजिबल हो जाती हैं। आप किसी भी लैंग्वेज को सेलेक्ट कर सकते हैं एंड आप यहाँ से lumion के सभी ऑप्शंस को यूज़ कर सकते हैं। अभी के लिए मैं इंग्लिश लैंग्वेज को ही सेलेक्ट करूँगी। इसके बाद जो नेक्स्ट ऑप्शन आपके पास है ये है welcome to Lumion, जिसके अंदर आपको लूमियंस के अलग अलग ऑप्शन मिल जाते हैं, जिसमें अगर आप किसी भी न्यू प्रोजेक्ट को स्टार्ट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे स्टार्ट अ न्यू प्रोजेक्ट इसके ऊपर क्लिक करेंगे, जिसमें आप डायरेक्टली किसी मॉडल को इंपोर्ट भी करा सकते हैं या इवन आप किसी टेम्पलेट को सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे आपको प्लेन टेम्पलेट मिल जाती है, फॉरेस्ट एनवायरनमेंट है, ट्रॉपिकल एनवायरनमेंट है, mountain range, sub urban environment and white. इस तरीके से अलग अलग टेम्पलेट्स आपके पास है। सिंपली आप किसी भी टेम्पलेट को सिलेक्ट कर सकते हैं एंड यहाँ से आप उस पर वर्क कर सकते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट ऑप्शन आपके पास एग्जाम्पल होता है, जिसके अंदर प्री डिफ़ॉल्ट जो आपके पास एग्जाम्पल है, जो मॉडल्स हैं वो आपको यहाँ पे विजिबल हो जाते हैं। आप किसी भी मॉडल पे सिलेक्ट कर सकते हैं एंड जितनी भी सेटिंग्स इसके अंदर हैं वो सभी सेटिंग्स आपको यहाँ पे विजिबल हो जाती हैं। नेक्स्ट आपका यहाँ पे कंप्यूटर स्पीड होता है। सो ये बेंचमार्क के रिजल्ट हैं जो कि हमने बिल्कुल स्टार्टिंग में देखा था। तो ग्राफिक कार्ड कितना आपका सपोर्ट कर रहा है, ग्राफिक मेमोरी कितनी है, प्रोसेसर कितना है, सिस्टम मेमोरी कितनी है, वो सभी आपको यहाँ मिल जाती हैं। आपको बेंचमार्क को रीरन करना है तो आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। सो एक प्रोसेस होगी एंड इसके बाद आपको जो रिज़ल्ट है वो यहाँ पर आपको शो हो जाएंगे। Then next option आपके पास यहाँ पर लोड प्रोजेक्ट है। इसके ऊपर जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो जो रीसेंट प्रोजेक्ट आपके पास होते हैं वो सभी प्रोजेक्ट्स आपको बॉटम में शो हो जाते हैं। इसके अलावा अगर आप किसी प्रोजेक्ट को लोड कराना चाहते हैं तो आप लोड प्रोजेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हैं एंड मर्ज प्रोजेक्ट के लिए भी आपके पास ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ से हम बैक करेंगे एंड लास्टली जो दोनों ऑप्शन है आपके पास वो सेव एंड सेव एज के हैं। तो किसी भी प्रोजेक्ट पे आप वर्क कर रहे हैं तो उसे सेव करने के लिए आप इन दोनों ऑप्शन का यूज़ करते हैं। इसके अलावा न्यूज़ एंड लर्निंग का टैब आपको मिल जाता है, जिसके अंदर आपको अलग अलग वेबसाइट्स मिल जाती हैं lumion की, जिसमें आपको ऑनलाइन ट्यूटोरियल्स को वॉच करना है। इसके अलावा ऑनलाइन नॉलेज बेस है एंड यहाँ पे आपको काफ़ी सारे टॉपिक्स मिल जाते हैं। तो आप किसी भी ऑप्शंस पे क्लिक कर सकते हैं। जैसे मैंने डिस्कवर our video tutorial इसके ऊपर क्लिक किया तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे lumion की वेबसाइट आपकी यहाँ पे ओपन हो जाएगी। तो lumion 12 के आपको ट्यूटोरियल्स मिल जाएंगे, lumion 11 के मिल जाएंगे। तो जो भी आप सर्च करना चाहते हैं वो आप यहाँ से कर सकते हैं।
जैसे मैंने यहाँ पे क्लिक किया तो lumion 12 के जितने भी न्यू फीचर्स हैं वो सभी आपको यहाँ मिल जाएंगे। जैसे क्राफ्ट the environment, मुझे इस वीडियो को वॉच करना है, मैं सिंपली यहाँ पे क्लिक करूँगी तो एक वीडियो आपको यहाँ पे ओपन हो जाएगी, तो आप इस वीडियो को यहाँ से वॉच कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप लोअर वर्जन को यूज़ करना चाहते हैं, जैसे lumion 10 को हम यूज़ कर रहे हैं, तो आप यहाँ से इसके जितने भी ऑप्शंस होंगे वो आपको यहाँ मिल जाएंगे। तो आप यहाँ से क्लिक करके उन सभी ऑप्शंस के बारे में डिटेल्ड वीडियो देख सकते हैं। आपको डाउनलोड करना है तो आप डाउनलोड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ से आपको डाउनलोड वगैरह के ऑप्शन मिल जाते हैं। लास्टली आपको यहाँ पे दो टैब मिलते हैं, जिसमें फर्स्ट टैब आपका सेटिंग का है एंड सेकंड आपका यहाँ पे हेल्प है। जैसे आप सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो जितनी भी सेटिंग आपकी lumion के अंदर है, एडिटर क्वालिटी क्या है, यहाँ से एडिटर रेजोल्यूशन क्या है, मेज़र किसके अंदर हो रहा है, मीटर्स के अंदर है, फिट के अंदर यूनिट है, इसके अलावा एरर है, रिकवरीज है, इसके अलग अलग ऑप्शंस हैं। यहाँ पर अगर आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हाई क्वालिटी प्रीव्यूज़ आपको मिल जाते हैं। इसके अलावा साउंड्स के अलग अलग ऑप्शन है, फुल स्क्रीन पे जाने के लिए अलग ऑप्शन है, तो आप अलग अलग ऑप्शंस का यहाँ से यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं किसी भी एग्जांपल को यहाँ पे लोड करूँगी तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगी एंड आप किसी भी एग्जाम्पल को यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। मैंने यहाँ से इस ऑप्शन के ऊपर क्लिक किया तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे कुछ टाइम के अंदर आपका जो फाइल है वो यहाँ पे लोड हो जाएगी। So as you can see कि आपके जो एग्जाम्पल है वो यहाँ पे लोड हो चुका है। आप कंप्लीट प्रोजेक्ट को यहाँ से देख सकते हैं। जो ट्रीज़ है उसकी डिटेल आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे जैसे ही आप lumion की स्क्रीन को ओपन करते हैं कुछ टैब्स आपको यहाँ पे मिल जाते हैं, जिसमें पहला जो टैब है ये आपको ऑब्जेक्ट्स को इंपोर्ट कराने के लिए आपको मटेरियल में चेंज करना है, आपको लैंडस्केप के अंदर चेंज करना है या इवन आपको वेदर में चेंज करना है, तो वो सभी ऑप्शन आपको यहाँ मिल जाते हैं। चेंजमेंट करने के लिए आपको अलग अलग ऑप्शंस यहाँ मिल जाएंगे। तो किसी भी न्यू मॉडल को आप इंपोर्ट कराना चाहते हैं तो आप इंपोर्ट न्यू मॉडल के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे एंड जितनी भी फाइल्स होती हैं, जो सपोर्टेड फाइल्स होती है वो आपको यहाँ विजिबल हो जाती हैं। किन फॉर्मेट को ये सपोर्ट करता है वो आपको यहाँ विजिबल हो जाता है। तो आप इन सभी फाइल्स को लोड करा सकते हैं। तो आप किसी भी फाइल को सिंपली सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से आप इसे ओपन कर देंगे। अभी के लिए मैं इसे कैंसिल कर रही हूँ। जो इम्पोर्टेड मॉडल्स होंगे जो आपने प्रीवियसली यहाँ पे इंपोर्ट किए होंगे वो आपको यहाँ विजिबल हो जाएंगे, तो आप डायरेक्टली इनका भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आप किसी भी मॉडल को lumion जो आपको प्रोवाइड करता है आप उन मॉडल्स को इंपोर्ट कराना चाहते हैं तो आप यहाँ से डिफरेंट कैटेगरी को सिलेक्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल आपको ट्रीज़ वगैरह को यहाँ पे इंपोर्ट कराना है तो मैं यहाँ पे सिंपली नेचर के ऑप्शन पे क्लिक करूँगी तो आपको अलग अलग लाइब्रेरीज़ यहाँ पे मिल जाएंगी, अलग अलग ऑप्शन यहाँ पे मिल जाएंगे। तब किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर सेलेक्ट कीजिए एंड सिंपली आप क्या कर सकते हो उसे यहाँ पे प्लेस कर सकते हैं कुछ इस तरीके से। इसी तरीके से फाइन डिटेल्ड नेचर के अंदर आपको डिटेल्ड ट्रीज़ मिल जाएंगे, प्लांट्स मिल जाएंगे, तो आप इनका यूज़ कर सकते हैं। पीपल एंड एनिमल्स के अंदर आप यहाँ से रियलिस्टिक मॉडल्स को इंपोर्ट करा सकते हैं। जैसे मैंने इसको सेलेक्ट किया एंड मैं सिंपली यहाँ से इसे इंपोर्ट करा सकती हूँ। जब हम इसे रेंडर करेंगे वीडियो के अंदर तो एक पाथ हमें ऐड करना होता है। उसके बाद जो भी आप ऐड करेंगे यहाँ पे, ये आपको यहाँ कैटेगरीज मिल जाती हैं। किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर जैसे आप क्लिक करते हैं तो वहाँ पर आपको वॉक मिल जाएगा एंड जो आइडल होगा वो आपको अलग से मिल जाता है। तो अगर ओनली आपको मॉडल को शो कराना है तो आप आइडल को चूज़ करेंगे, या फिर इवन आप वहाँ पे एनिमेशन को डालना चाहते हैं, वॉकिंग एनिमेशन को, तो आप यहाँ से नेक्स्ट को सिलेक्ट कर सकते हैं। कैटेगरी के अंदर भी आपको यहाँ पे सब कैटेगरीज मिल जाती हैं। तो आपको मेन को यूज़ करना है, आपको पेट्स को यूज़ करना है, बर्ड्स आप यूज़ करना चाहते हैं तो वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। इसी तरीके से इंडोर के ऑब्जेक्ट्स आपको यहाँ मिल जाएंगे, आउटडोर के लिए अलग आपके पास कैटेगरीज हैं, कार वगैरह के लिए अलग ऑप्शन है, लाइटिंग के अलग ऑप्शन है। तो कैसे इन्हें यूज़ करना है वो हम आने वाली वीडियो में डिटेल्स में देखेंगे। इसके अलावा यहाँ पर आपको मॉडिफाइंग के ऑप्शन मिल जाते हैं। तो मैं इस मॉडल को यहाँ से रोटेट करना चाहती हूँ या इवन मैं इसे मूव करना चाहती हूँ तो मैं सिंपली यहाँ से इसे सेलेक्ट करूँगी। कैटेगरी को आपको सेलेक्ट करना होगा। इसके बाद यहाँ पर फ्रीली अगर आपको मूव करना है तो सिंपली आप सेलेक्ट करेंगे एंड आप इसे यहाँ से मूव कर सकते हैं। कोई भी चेंजमेंट आपको करना है, आपको रोटेशन प्रोवाइड करनी है तो वो आप यहाँ से प्रोवाइड करा सकते हैं। तो सभी ऑप्शंस यहाँ पे आपको मिल जाते हैं। ये जितने भी ऑप्शंस आपको यहाँ पे दिख रहे हैं ये हैं ऑब्जेक्ट के अंदर। जब आप मटेरियल की कैटेगरी में शिफ्ट करेंगे तो आपको यहाँ पे मटेरियल्स के ऑप्शंस मिल जाएंगे। तो सिंपली आप किसी भी मटेरियल पे जैसे ही सेलेक्ट करेंगे तो वो मटेरियल कौन सा है, कौन सा मटेरियल यूज़ किया गया है, उसकी जितनी भी प्रॉपर्टीज़ हैं वो आपको यहाँ विजिबल हो जाती हैं। आपको किसी और मटेरियल को लोड कराना है तो सिंपली आप यहाँ से बैक करेंगे तो जो मटेरियल लाइब्रेरी है lumion की वो आपको यहाँ पे विजिबल हो जाएंगी। सो इंडोर के अंदर अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं किसी मटेरियल को तो आप इंडोर की कैटेगरी को सेलेक्ट करेंगे एंड यहाँ से आप अलग अलग मटेरियल को सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा वेरियस का टैब आपको मिल जाता है जिसमें आप 3D grass को, 2D grass को अप्लाई कर सकते हैं, रोक आपको अप्लाई करना है, सोइल आपको अप्लाई करना है, फर है, वाटर है, अलग अलग ऑप्शन यहाँ मिल जाते हैं तो आप इनका यूज़ कर सकते हैं। सेम तरीके से आउटडोर के डिफरेंट मटेरियल्स आपको यहाँ मिल जाते हैं। कस्टम मटेरियल, अगर आप किसी मटेरियल में चेंज कर रहे हैं because अलग अलग प्रॉपर्टीज़ आपको यहाँ मिल जाती हैं एंड उस मटेरियल को अगर आप सेव करना चाहते हैं तो आप कस्टम मटेरियल के टैब में उसे सेव कर सकते हैं। साथ ही में किसी मटेरियल को आप क्रिएट करना चाहते हो तो आपको न्यू का टैब मिल जाता है, तो आप यहाँ से किसी मटेरियल को क्रिएट भी कर सकते हैं। सिंपली आप यहाँ से सेव चेंजेस के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पे इसी तरीके से आपको लैंडस्केप का ऑप्शन मिल जाता है। तो लैंडस्केप के अंदर भी अलग अलग ऑप्शन है, पेंटिंग के ऑप्शन है, हाइट का ऑप्शन है। तो अगर आपको लोअर करना है, जैसे इस सरफेस को मैं थोड़ा सा अप की तरफ मूव कराना चाहती हूँ तो मैं यहाँ पे रेस के ऑप्शन पे क्लिक करूँगी एंड मैं सिंपली इस सरफेस को यहाँ से अप करा सकती हूँ। लो कराना है तो आप लोअर के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। तो अलग अलग ऑप्शन हैं, आप यहाँ से इनका यूज़ कर सकते हैं। लास्टली आपको यहाँ पे वेदर का ऑप्शन मिल जाता है, तो सन की ओरिएंटेशन क्या है, सन की पोजीशन क्या है, वो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं।
इसके अलावा टाइमिंग को अगर आपको चेंज करना है तो आप इस टैब का यूज़ करेंगे कुछ इस तरीके से, तो इनका आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको रियल स्काई पे वर्क करना है, HDRI को आप यूज़ करना चाहते हैं तो आप इसे यहाँ से इनेबल कर लीजिए। क्लिक करेंगे जैसे ही आप, तो आपको अलग अलग HDRI मिल जाते हैं। तो आप क्लाउडी वेदर में वर्क करना चाहते हैं, आप इवनिंग में वर्क करना चाहते हैं, मॉर्निंग के लिए अलग HDRI आपके पास होता है। इसी तरीके से क्लियर है तो आप किसी को भी यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ से रियल स्काई को ऑफ करूँगी एंड मैं सिंपली यहाँ पे स्काई का यूज़ करूँगी। ये जितने भी ऑप्शन हमने यहाँ पे देखे ये आपके बिल्ड मोड के अंदर है कि आपको अपनी जो मॉडल है उसके अंदर चेंजेस करना है तो आप यहाँ से करते हैं। फाइल को रेंडर करने के लिए अगर आपको फ़ोटो यहाँ पे लेनी है तो आप इसका यूज़ करेंगे। वीडियो के लिए आप यहाँ से मूवी टैब का यूज़ करेंगे और पैनोरमा इमेजेस के लिए आप यहाँ से 360 पैनोरमा का यूज़ करेंगे। तो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे फ़ोटो मोड पे सिलेक्ट किया, तो जैसे आप क्लिक करेंगे जो आपको अलग अलग यहाँ पे मॉडल्स मिल जाते हैं। इसकी आपको जो डिफ़ॉल्ट जो प्रीव्यूज़ आपको मिल रहा है वो आपको यहाँ मिल जाएंगे। आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं अपडेट करने के लिए एंड रेंडर करने के लिए आपको यहाँ से सिंपली क्या करना है, यहाँ पर आपको रेंडर फोटोज़ का ऑप्शन मिल जाता है तो आप यहाँ से इस पर क्लिक कर सकते हैं। वीडियो मोड के अंदर आपको यहाँ पे मूवी टैब मिल जाता है, तो आप इसके ऊपर जैसे क्लिक करते हैं कुछ टाइम के अंदर आपका जो प्रीव्यू है वो आपका अपडेट हो जाएगा। तो अलग अलग वीडियोज़ आप यहाँ पे रेंडर करा सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप का इफेक्ट आपको यहाँ पे मिल रहा है। हम नेक्स्ट वीडियो पे मूव करेंगे तो कुछ इस तरीके का इफेक्ट आप यहाँ पे लेना चाहते हैं। इसके अलावा चेंजेस स्टाइल के अंदर ऑप्शन मिल जाता है, तो रियलिस्टिक स्काई में आपको वर्क करना है, डे टाइम आप करना चाहते हैं, नाइट है, इंटीरियर है, डोन है, अलग अलग स्टाइल्स आपके पास यहाँ पे हैं, आप इनका यूज़ कर सकते हैं। इफ़ेक्ट्स को ऐड करने के लिए आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है, तो अलग अलग इफ़ेक्ट्स को भी आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। सेम तरीके से आपको 360 पैनोरमा मिल जाता है। तब किसी भी पैनोरमा इमेजेस को क्रिएट करना चाहते हो तब सिंपली आप यहाँ पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, स्टोर पैनोरमा के ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हैं। तो आपकी इमेज यहाँ पे लोड हो चुकी है। रेंडर करने के लिए आप सिंपली यहाँ पे रेंडर 360 पैनोरमा इस ऑप्शन को यूज़ कर सकते हैं। अब जितनी भी रेंडर है अगर आप उसको सिंगल क्लिक में करना चाहते हो तो आप यहाँ पे रेंडर ऑल पे क्लिक करेंगे। बाकी जो दोनों ऑप्शन है आपके पास यहाँ पे सेटिंग एंड हेल्प वो सेम रहेंगे। सेटिंग्स के ऑप्शन पे अगर आप क्लिक करते हैं तो वही टैब आपका ओपन हो जाता है, बट जो हेल्प टैब है वो ऑटोमेटिकली अपडेट हो जाता है। फॉर एग्जांपल अगर हमारी welcome screen है तो उसके लिए हेल्प टैब आपका अलग रहेगा। बिल्ड मोड के ऊपर जैसे आप क्लिक करते हैं तो वहाँ पर आपको हेल्प टैब अलग मिलता है। फ़ोटो के लिए आपको हेल्प टैब अलग मिलता है, तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं। एंड लास्टली आपको यहाँ पे फाइल का टैब मिलता है, तो कोई भी फाइल को आप यूज़ कर रहे हैं lumion की, अगर आप उसे सेव करना चाहते हैं तो आपके पास दो ऑप्शन होते हैं, बट फर्स्टली आपको उस प्रोजेक्ट को सेव एज करना होता है। तो कहाँ पे आप उसे सेव करना चाहते हैं वो आप यहाँ पे टाइप करेंगे।
इतना करने के बाद सिंपली आप यहाँ से इसे सेव कर सकते हैं। एक दफ़ा जब आपका प्रोजेक्ट यहाँ पे सेव एज हो जाता है तो सिंपली आप सेव एज के ऑप्शन पे भी क्लिक कर सकते हैं अगर आपको उसका सेपरेट फाइल चाहिए। एंड अगर आप उसी में चेंजेस करना चाहते हैं तो आप यहाँ से सेव टैब का यूज़ कर सकते हैं। मैं वापस से यहाँ पे शिफ्ट करूँगी बिल्ड मोड के अंदर, तो आपका जो प्रोजेक्ट है वो यहाँ पे ओपन हो जाएगा। इसी के साथ आपको दो ऑप्शन यहाँ पे और मिलते हैं, that is set eye level and एक आपके पास ऑप्शन होता है कितने ऑब्जेक्ट आपके करंट प्रोजेक्ट के अंदर है, कितने इंपॉर्टेंट मॉडल्स है, नेचर में कितने ऑब्जेक्ट हैं, वो सारे ऑप्शन यहाँ आपको मिल जाएंगे। सेट आई लेवल एक ऑप्शन ये आपके पास होता है, तो 1.60 मीटर इस हाइट के ऊपर आपका जो आई लेवल है वो सेट हो जाएगा, तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो ये हमारे lumion के सभी ऑप्शंस होते हैं। I hope आपको इन सभी ऑप्शंस का मतलब समझ आया होगा कि किस ऑप्शन का क्या यूज़ है। इन ऑप्शन को कैसे यूज़ करना है वो हम आने वाली वीडियो में डिटेल में कवर करेंगे। So that's all for today's guys. Thank you so much for watching this video. Take care.